दोस्तों नमस्कार। maharashtra की uddhav thackeray सरकार में मंत्री नवाब मलिक को लेकर के इस वक्त सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर आ रही है। दरअसल नवाब मलिक ने mumbai हाई कोर्ट के आदेश को चुनौती देते हुए सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट द्वारा उनके खिलाफ की गई कार्रवाई से संबंधित याचिका को दोस्तों bombay high court ने सिरे से खारिज कर दिया था। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में नवाब मलिक 4 अप्रैल तक जो है न्यायिक हिरासत में हैं। इससे पहले mumbai में एक विशेष पीएमएलए यानी कि धन शोधन निवारण अधिनियम कोर्ट ने कहा था कि गवाहों के बयानों के आधार पर प्रथम दृष्टया नवाब मलिक की मनी लॉन्ड्रिंग में संलिप्तता नजर आती है, लिहाजा उन्हें जुडिशियल कस्टडी में भेजा जाता है। विशेष न्यायाधीश आर एन रोकड़े ने अपने फैसले में मलिक को भगोड़े अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम और उसके सहयोगियों की गतिविधियों से जुड़े एक मनी लॉन्ड्रिंग मामले में 14 दिन की जुडिशियल कस्टडी में भेजते हुए ये टिप्पणी की थी। तो bombay high court से जब बड़ा झटका मिला, नवाब मलिक को जमानत नहीं मिली, तो अब उन्होंने bombay high court के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी। अब ये देखने वाली बात होगी कि सुप्रीम कोर्ट उनकी इस पिटीशन पर सुनवाई करता है या फिर सिरे से खारिज कर देता है। बहरहाल जो दोस्तों नवाब मलिक ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया, इस पर आपकी जो भी राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया अपडेट लेकर आऊँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।